मेरे हाथ में जो छोटी दूधी का पौधा जो है ये बहुत शाखा युक्त होता है, क्योंकि इसके जो पत्ते हैं गोलाकार होते हैं और ये हरे होते हैं। इसकी जो शाखाएं हैं लाल होती हैं, इसके जड़ काफ़ी अधिक लंबे हैं। देखिए काफ़ी अधिक शाखा युक्त होने के कारण इसके पत्ते काफ़ी अधिक फायदेमंद हैं।
खांसी ठीक करना हो तो
छोटी दूधी काफ़ी अधिक काम की है। जी हाँ, इसके पंचांग का जो है पचास ग्राम, काली मिर्च दस ग्राम, भुनी हुई लौंग दस ग्राम, मुलेठी पच्चीस ग्राम का चूर्ण बनाकर हम तीन तीन ग्राम इसका चूर्ण बना लेंगे और शहद गर्म पानी के साथ दिन में तीन से चार बार सेवन करेंगे। श्वास रोग या अस्थमा या दमा में छोटी दूधी का उपयोग काफ़ी अधिक फायदेमंद है, क्योंकि इसके पंचांग का अगर हम पानी के साथ पीते हैं तो श्वास का वेग शांत हो जाता है एवं एवं दस मिलीलीटर अगर एक चम्मच शहद मिलाकर हम सेवन करते हैं इसके रस का तो इस पर जो पुष्प एवं फल वर्षा ऋतु में ही आते हैं। ये जो पुष्प और फल बहुत बारीक होते हैं, गोल शाखाओं पर पत्थरों के बीच में होते हैं। जैसा कि आपको नज़दीक से दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर फल जो हैं वो गोलाकार रूप में होंगे। जी हाँ, इस अभी ये पूरी तरह से खिले नहीं है क्योंकि इसमें पुष्प ज़्यादा हैं और ये वर्षा ऋतु के पहले की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, तो इसमें बहुत कम सूक्ष्म आपको पुष्प दिख रहे होंगे और बहुत बारीक ही इसमें फल भी आते हैं। और ये फल जो होते हैं चतुष्कोण होते हैं, नुकीले होते हैं। और इस छोटी दूधी का जो रासायनिक विश्लेषण की बात करें तो इसमें हरित वर्ण सुगंधित तेल होता है। इसमें साइलोमेन और कार्बोकोल और लाइमोनिन और सैलिसिलिक अम्ल होते हैं। और कांड एवं पत्र में जो इसके पत्ते होते हैं इसमें ग्लाइकोसाइड होता है जो काफ़ी अधिक बेहतर होता है दस्त को रोकने के लिए। जी हाँ, किसी प्रकार का अगर डिसेंट्री हो रहा है तो उसमें हमको लगाम लगाने के लिए इसके पत्तों या इसके पत्तों का यूज़ होता है। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर जो दूधी आपको इसके जो बीज होते हैं काफ़ी अधिक महीन होते हैं। इस कारण जो इसमें कंक्रीट जो है उसके बीच में अगर इसके बीज गिर गए और बारिश का जो पानी है या पानी नॉर्मल इसमें मिल जाता है तो ये वहाँ भी उगाते हैं। तो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर मिट्टी नहीं है, यहाँ पर एक कंक्रीट है, ये पत्थरों के बीच से उगे हुए हैं और काफ़ी अधिक औषधिक गुण है इसमें। बवासीर में काफ़ी अधिक फायदेमंद है। छोटी दूधी का उपयोग जो है पचास ग्राम ताज़ा छोटी दूधी और पच्चीस ग्राम रसोद को पानी में पीस कर दो दो ग्राम की गोलियां बनाकर दिन में तीन बार लेने से यह बवासीर काफ़ी ठीक हो जाता है। पीलिया में फ़ायदेमंद होता है छोटी दूधी का औषधिक गुण। गाय का जो दूध है दो सौ पचास मिलीलीटर लेकर उसे गर्म कर ठंडा कर ले, उसमें बारह ग्राम छोटी दूधी का पत्ता मिलाकर प्रातःकाल पिलाएं। इस प्रकार तीन दिन पीने से पांडु कल कामला या पीलिया के रोगी को लाभ होता है। छोटी दूधी के सेवन से बढ़ती शारीरिक ताकत, अगर किसी प्रकार की कमजोरी है तो इसका सेवन करने से काफ़ी अधिक राहत मिलता है, क्योंकि इसके रस का हम सेवन कर सकते हैं दूध के साथ, तो इससे शरीर को पोषक प्राप्त होता है। और अगर हम देखें कि हाई ब्लड प्रेशर है तो ये काफ़ी अधिक फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये धड़कन है और हृदय के स्पंदन को कम करता है। मुंह में अगर छाले हैं तो छोटी दूधी का सेवन करें तो फ़ायदेमंद होता है। तो इसके लिए हमको करना होगा कि बराबर मात्रा में कत्था लेकर पीस कर उसमें गुलाब जल मिलाकर या बाकायदा मुंह में जहाँ छाले हैं वहाँ लगाएं तो ठीक हो जाता है। इसका सेवन करने का तरीका तो हम देख चुके हैं, मगर इसमें देखें कि इसकी जो पत्तियां हैं, इसके जड़ जो हैं और इसके रस, उसके पेस्ट और पाउडर और टेबलेट, ये काफ़ी अधिक बेहतर हैं रिजल्ट के लिए, क्योंकि इसमें हम देखा गया है कि जो शुगर पेशेंट हैं, हाई ब्लड प्रेशर है या जिसको अस्थमा है, या हम बता सकते हैं कि जिनको फंगल इन्फेक्शन है या हम किसी प्रकार की खांसी है, तो ये काफ़ी अधिक काम आता है। इसके अलावा देखा कि कोलन कैंसर के बचाव में भी काफ़ी अधिक है, क्योंकि इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट गुण फ्री रेडिकल को दूर करने का, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने का भी इसमें गुण पाया जाता है। और देखा गया है कि इसमें जो एरिसिपेला को मदद करता है, बच्चों में जो कब्ज़ की शिकायत है उसको भी दूर करता है। और हमें गोनोरिया हो गया या मोनोरिया हो गया या किसी प्रकार के कीट मकोड़े काटते हैं तो इसका उपयोग करने से वह विष कम हो जाता है या रिंग वर्म में भी काफ़ी अधिक फ़ायदेमंद होता है। इसके आप देखा गया है कि ये अधिकांशतः पेट की समस्याओं को भी ठीक करता है। तो है ना कितना फ़ायदेमंद।